हेलो एवरीवन तो कल अपन थेवेनिन थ्योरम कर रहे थे, ठीक है, आधी कर ली थी। तो एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर लेते उसमें क्या था, ठीक है। जैसे अपनी लैंग्वेज में बोले तो इसमें ये जो सर्किट है ए ये बी ठीक है, इन दोनों स, ये सर्किट ये अपन को प्रूव करना है, जो ये वाला सर्किट है इससे जो रिजल्ट आएँगे वो इस सर्किट से रिजल्ट के बराबर होंगे, ठीक है। मतलब थेवेनिन थ्योरम ये बोलती है कि इस जो सर्किट है उसको आप ये बना सकते हैं, तो इससे हम डायरेक्ट रिजल्ट निकाल सकते हैं, ठीक है, इससे इजी होगा। तो ये प्रूव करेंगे ये जो सर्किट है वो इस सर्किट के बराबर है, तो इससे हमें प्रूव हो जाएगा कि मतलब इसको हम डायरेक्ट इस वे में लिख सकते हैं और थेवेनिन थ्योरम लगा के डायरेक्ट रिजल्ट निकाल सकते हैं। तो मतलब इसको इजी इस रूप में बनाया कि इस सर्किट को ये सर्किट बनाएँगे और इससे तो हम इजी से निकाल सकते हैं। एक जो रेजिस्टेंस है इसमें तो इसकी तरह कोई ऐसे जाल वाल तो नहीं है, इसमें एक दो तीन चार चार रेजिस्टेंस है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था ये कि इतना लंबा चौड़ा हो जाता, इस वजह से इसको ये बनाया और इसका जो रिजल्ट इसके रिजल्ट के सेम होएगा, तो हम इस सर्किट को ये सर्किट बना सकते हैं। तो ये प्रूव करेंगे तभी तो हर चीज़ प्रूव होती है, प्रूव करेंगे अपन और फिर डायरेक्ट क्वेश्चन करेंगे तो इससे करेंगे, ठीक है। तो एक बार प्रूव कर लेते हैं। तो इसमें लूप फर्स्ट और लूप सेकंड में अपन ने किरचॉफ लॉ लगाया था, किरचॉफ का सेकंड लॉ, ठीक है। दो इक्वेशन आई थी, उससे I R और I S की फॉर्म में आया था, ठीक है। I S equation two से मतलब फर्स्ट में रखा था, ये कल अपन ने कर लिया था और अपने पास I R की वैल्यू आ गई थी, शायद यहाँ तक कर लिया था, ठीक है। I R की वैल्यू क्या आई थी वो देखते हैं। I R अपने पास आ गया था Z three E upon Z one plus Z three upon Z two plus Z one Z three Z one plus Z three plus Z R, इसको इस फॉर्म में लिखा था, ठीक है। इक्वेशन थ्री थी ये अपनी, तो ये I R निकाल लिया था, ठीक है। इसमें तो कुछ नहीं लगाया, बस किरचॉफ की सेकंड लॉ से I R निकाल ली थी, ठीक है। अगर अब जो ए और बी है इसको अगर ओपन रखें, ए और बी मतलब इस सर्किट को ओपन रखें, मतलब यहाँ से इसको सब कुछ हटा दें, जैसे सर्किट ये बन जाएगा, यहाँ भी रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये ए पॉइंट है, ई या कोई ये बी पॉइंट, ठीक है। ये जेड थ्री था अपना, ये जेड वन था, ये जेड टू था, ठीक है, ऐसे था। तो अगर इनको ओपन कर दें, इन सर्किट को ओपन कर दें तो क्या आएगा, रुको एक बार ध्यान से देखना। अगर इनको ओपन कर दे तो ए बी के बीच वोल्टता क्या होगी, या फिर बोल सकते E T H, E M F, same है, सेम ही बात है, ठीक है। तो वो क्या होगी, ए बी के बीच वही होगी जो इनके सिरों के बीच होगी, ये पैरेलल होंगे। और पैरेलल में मैंने एक प्रॉपर्टी बताई थी, वी वन बराबर we to होता है, ठीक है, जो अपन ने इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पढ़ा था उसमें बताया था, अगर पैरेलल हो तो वी वन बराबर we to होगा। तो जो यहाँ वोल्टेज होगी वो यहाँ मिलेगी ए बी सिरों के बीच में, ठीक है। जो तो यहाँ कितनी होगी जेड थ्री के सिरों के बीच में, ये दोनों सीरीज में है क्योंकि यहाँ एक सोर्स लगा हुआ है तो सीरीज में है। तो सीरीज में वोल्टता कैसे निकाली थी, इसको ई टी एच बोले, इनके सिरों के बीच निकलेगी, जो यहाँ निकलेगी वो इसको ये बोलेंगे, तो ऐसे बोल सकते हैं ए बी के सिरों के बीच में वोल्टता ई टी एच, ठीक है। ई टी एच इक्वल टू क्या लिखेंगे, ई टी एच जो यहाँ मिलेगी वो ही लिखेंगे, और यहाँ कितनी होगी ई टी एच, अपन को ई वोल्टता यहाँ निकालनी है, तो क्या बताया था ई, याद करो वो सेकंड कंसेप्ट, सेकंड कंसेप्ट से, सेकंड कंसेप्ट यहाँ यूज हो रहा है, इसके सिरों के बीच में निकालना है तो इसकी इंपिडेंस या फिर रेजिस्टेंस, ठीक है, और इन दोनों का योग सीरीज में। एक बार सेकंड कंसेप्ट पीछे जाके देख लेना, यही है। फर्स्ट कंसेप्ट तो अपन ने यूज कर लिया था तो समझ आ गए, तो सेकंड कंसेप्ट वोल्टता निकालने का यही कंसेप्ट था, ठीक है। इसको इक्वेशन फोर बोल सकते हैं। तो ई टी एच ये आ गया। अब देखते हैं जो, जो भी सोर्स लगे हुए उनको शॉर्ट सर्किट करते हैं, जो भी सोर्स लगे हुए उनको शॉर्ट सर्किट करके मतलब इनको हटा देंगे एक तरीके से, ये सीधा वायर जोड़ देंगे, तो बचेगा क्या अपने पास, ये पॉइंट ए और ये पॉइंट बी, ये बचा। तो यहाँ पर क्या था, जेड वन, जेड टू और जेड थ्री, ये जेड थ्री था, ये जेड टू था, ठीक है। तो जेड टोटल जेड निकाले, जेड टी एच बोले उसको, ठीक है। तो क्या आएगा जेड टी एच, ये दोनों जेड टू और ये दोनों, यहाँ कोई सोर्स नहीं लगा हुआ तो ये दोनों पैरेलल में, तो करते हैं पैरेलल में है तो इन दोनों का तो जेड वन जेड थ्री बटा Z one plus Z three, बिल्कुल सबको आता है पैरेलल में कैसे निकालते हैं, one upon Z T H करेंगे, फिर one upon Z one plus one upon Z three, ऐसे करके फिर इनका एलसीएम लेंगे और ये ऊपर ये आ जाएंगे वन, ये इनका उल्टा कर देंगे, रिवर्स कर देंगे, ठीक है। प्लस ये सीरीज में हो जाएगा जेड टू, ये हो गया जेड टी एच।
अब जो जेड टी एच आया इक्वेशन फाइव बोले। इक्वेशन फाइव और ये फोर्थ है, इसका यूज़ अपन थ्री में करें। तो देखो एक बार Z two plus Z one Z three Z one इसकी जगह क्या हो जाएगा? जेड टी एच ठीक है? और इसकी जगह क्या आ जाएगा? Sorry E Z three Z one plus Z three E T H तो क्या लिख सकते हैं फाइनल जो इक्वेशन है रिज़ल्ट है, वो क्या लिख सकते हैं? I R बराबर साइड में लिख देती हूँ। I R बराबर, ऊपर ई टी एच नीचे आर वो Z T H plus Z R ये जेड आर तो सेम रहेगा। ये इक्वेशन सिक्स बोले इसको। अब तुम देखो, अपन इस सर्किट का यूज़ कहीं नहीं किया, ये तो अपन प्रूव कर रहे थे ये सर्किट और ये सर्किट इक्वल है। तो इस सर्किट से ये रिज़ल्ट आया अपने पास I R बराबर। अब एक बार इस सर्किट से और देख लेंगे, अगर दोनों के रिज़ल्ट सेम आए it means दोनों सेम है। ठीक है तो इससे और देख लेते हैं एक बार। इससे देखते हैं डायरेक्ट इससे देखेंगे तो I R निकालो इससे, इस सर्किट से। I R इसमें जो I R flow हो रही है वो निकालना है। I R निकालें, ये जो रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस या इम्पीडेंस है, एक दूसरे के सीरीज़ में या वोल्टेज लगे है तो आई बराबर we upon are होता है तो ई टी एच अपॉन ये दोनों सीरीज़ में तो Z T S plus Z R equation seven. तो एक चीज़ देखो, इक्वेशन सेवन और इक्वेशन सिक्स सेम है, it means इस सर्किट को ये सर्किट बना सकते हैं, मतलब इसका रिज़ल्ट और इसका रिज़ल्ट सेम होएगा। यही तो सिद्ध करना था अपन को, यही प्रूव करना था कि इन दोनों का रिज़ल्ट सेम होगा। इससे ये लेके चले गए थे अपन, किरचॉफ का लो लगाए दोनों लूप में, फिर उसके बाद I R निकाली, फिर जो ये यहाँ से लोड रेजिस्टेंस हटा के और इसको शॉर्ट सर्किट करके, मतलब शॉर्ट सर्किट करने का मतलब है सोर्स को हटा के, सोर्स को सोर्स को एक सीधे वायर से जोड़ दिया, यहाँ से हटा दिया। इससे निकाला ई टी एच निकाला और जेड टी एच निकाला, ठीक है। इसके बाद ये इक्वेशन थ्री में पुट किया, यहाँ और यहाँ, अपने पास रिज़ल्ट आया ये, ठीक है। और अगर अपन सेकंड सर्किट से देखें, सेकंड सर्किट लास्ट में बना सकते थे, इस वजह से बनाया कि इन दोनों सर्किट को सेम प्रूव करना था, ठीक है, कि ये दोनों सेम है, अलग नहीं है। तो क्योंकि थेवेनिन थ्योरम प्रूव करनी थी और थेवेनिन थ्योरम यही थी कि ये इस सर्किट को इस सर्किट के रूप में बना सकते हैं, तो इससे अगर अपन डायरेक्ट करें तो I R ये आ गया, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत, या थेवेनिन थ्योरम यही प्रूव होती है।
ठीक है? और बाकी इस पे एक क्वेश्चन करेंगे, उसमें और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा थेवेनिन थ्योरम पे। ठीक है? ध्यान रखना थेवेनिन में यहाँ एक लोड रेजिस्टेंस लगा होगा। ठीक है? और इनको Z T H Z T H बनाएँगे मतलब जो भी इसमें इम्पीडेंस लगे हुए हैं, उनका रिजल्टेंट जेड टी एच निकालेंगे, ठीक है? और फिर E T H total E T H क्या होगा, वो निकालेंगे। डायरेक्ट अपने पास रिज़ल्ट आ जाएगा, बहुत ईजी है। तो क्वेश्चन करेंगे कल, न्यूमेरिकल करेंगे, उसमें और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा, जो भी डाउट होंगे क्लियर हो जाएँगे, ठीक है? तो दो थ्योरम कंप्लीट हो गई, आगे पर कल करते हैं, ठीक है? ओके।